वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविंद्र। आज आपको बताने वाला हूं कि आम में गुच्छा रोग क्या होता है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं Mango malformation. इसमें होता क्या है कि जो आम की पत्तियां होती हैं या बौर होता है, गुच्छे का रूप ले लेती हैं, इसीलिए इसको गुच्छा रोग भी करते हैं। इसमें होता क्या है कि जैसे आम का बौर है या टहनियाँ है या पत्ती है, छोटी हो जाती हैं और एक गुच्छे का रूप ले लेती हैं और आगे प्लांट ग्रोथ ही नहीं करता है, उसी पे ग्रोथ उसका रुक जाता है। आम में गुच्छा रोग या Mango malformation दो प्रकार का होता है। पहला तो वेजिटेटिव मलफॉर्मेशन, ये जो कि पत्तियों पाया जाता है, और दूसरा फ्लोरल मलफॉर्मेशन जो उसके फूलों में पाया जाता है। तो चलिए पहला देखते हैं वेजिटेटिव या लीफ मलफॉर्मेशन क्या क्या होता है। तो इसमें क्या होता है कि जहाँ पे एक पत्तियाँ निकलना होता है वहाँ पे बहुत सारी छोटी-छोटी पत्तियाँ निकलती हैं और जो गांठ होता है बहुत ही छोटा रह जाता है और उसी गांठ पे बहुत सारी छोटी-छोटी पत्तियाँ निकलती हैं और बाद में वो गुच्छे का रूप ले लेता है और नीचे लटक जाता है और उसमें आगे कोई ग्रोथ होता ही नहीं है। उसमें छोटा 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 बहुत सारा लीफ आता रहता है और आगे कोई भी ग्रोथ नहीं होता है। दूसरे टाइप का होता है Mango malformation, फ्लोरल malformation, यानी कि बौरों में गुच्छा रोग हो जाना। जब शुरुआत में बौर निकलता है तो हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं कि ये गुच्छा रोग वाला मलफॉर्मेशन है कि नॉर्मल हमारा फ्लावरिंग वाला है। जब कुछ दिन बीतता है तो जब देखते हैं कि जो हमारा Mango malformation वाला यानी कि गुच्छा रोग फ्लोरल वाला रहता है, उसमें क्या करता है कि दो से तीन गुना अधिक असामान्य फ्लावरिंग हो जाती है, जो कि हमारा यूज के लायक नहीं होता है। उसमें या तो फ्लावरिंग मतलब कि फ्रूट लगेगा ही नहीं, यदि लगेगा भी तो कुछ ही दिन में हमारा जो फल होता है वो झड़ जाता है और उसमें आगे कोई ग्रोथ होता भी नहीं है। चलिए अब देखते हैं दोस्तों कि Mango malformation का मेन कारण क्या है, काजेज ऑफ मलफॉर्मेशन। तो मेन कारण साइंटिस्टों ने बताया है कि एक कवक होता है जिसको फ्यूसेरियम मोनलीफार्मी कहते हैं, उसके द्वारा होता है। लेकिन बहुत सारे साइंटिस्टों ने बहुत सारा अलग-अलग मत दिया है, जिसमें कि वन बाई वन चलिए अभी देखते हैं हम। पहला होता है जेनेटिक डिसऑर्डर। जेनेटिक डिसऑर्डर का मतलब ये होता है कि जब कभी आप गुठली से या कोई ग्राफ्ट भी कर रहे हैं, ऐसे प्लांट से गुठली लेते हैं या ग्राफ्ट लेते हैं जिस प्लांट में वो रोग पहले से हुआ रहे, यदि वो रोग हुआ रहेगा तो अगले वाली पीढ़ी में जेनेटिकली अपने आप आ जाता है। तो कोशिश करिए कि गुठली वाले में चांसेस ज़्यादा होता है जेनेटिक डिसऑर्डर के कारण हमारा Mango malformation का। लेकिन जब कभी हम ग्राफ्ट करते हैं तो ध्यान देंगे कि जो ग्राफ्टेड यानी कि हमारा बड स्टॉक है वो उस रोग से ग्रसित पौधा ना रहे, फ्रेश पौधा रहेगा तो हमारा ग्राफ्टेड प्लांट भी सेफ आएगा, सही होगा, उसमें Mango malformation का चांसेस बहुत कम होगा। Mango malformation का दूसरा कारण होता है एबायोटिक फैक्टर, जिसमें से कि एबायोटिक फैक्टर में से टेम्परेचर का कम होना। उत्तरी भारत में हमारे Mango malformation का डिजीज ज़्यादा पाया जाता है कंपैरिजन टू दक्षिणी भारत के, क्योंकि अक्टूबर से फरवरी के महीने में हमारे उत्तरी भारत इलाके में टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाता है, जिससे कि इस रोग को बढ़ावा मिलता है। वहीं पे दक्षिणी भारत में उस टाइम टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा रहता है, ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पे Mango malformation का हमारा रोग थोड़ा कम मिलता है। यानी कंपैरिजन किया जाए तो दक्षिणी भारत में उत्तरी भारत की तुलना में यह रोग थोड़ा कम पाया जाता है। फैक्टर यही होता है लो टेम्परेचर का। Mango malformation का तीसरा कारण होता है पुअर सॉइल न्यूट्रिएंट। यदि सॉइल में आयरन, जिंक और कॉपर की कमी हो जाती है तब पर भी यह रोग हो सकता है, बहुत आसानी से हो सकता है। इसलिए आप क्या करेंगे कि आम के मिट्टी में, आम जहाँ पे लगा हुआ वहाँ मिट्टी में कॉपर, जिंक और आयरन पर्याप्त मात्रा में उसको मिलता रहे तो यह रोग के होने की संभावना थोड़ी कम रहती है। और चौथा हमारा इसका रीजन होता है कि यदि अत्यधिक नमी भी होगी उस जगह पे जहाँ पे आम लगा हुआ है वहाँ पे अत्यधिक नमी भी होगी तब पर भी वहाँ पे Mango malformation का रोग हो सकता है। क्योंकि होता क्या है, जो ये फंगस होता है फ्यूसेरियम मोनिलिफॉर्मी, वो अत्यधिक नमी से कुछ ज़्यादा ही ग्रोथ करने लगता है। जब ज़्यादा ग्रोथ करेगा तो ये गुच्छा रोग हो जाता है और प्लांट का ग्रोथ रुक जाता है और गुच्छा रोग ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लगता है। चलिए अब देखते हैं Mango malformation को हम दूर कैसे भगा सकते हैं, दूर कैसे इसको किया जा सकता है, इसका इलाज क्या है। तो जो वेजिटेटिव फ्लोरल malformation होता है, सबसे पहले तो उसको क्या करेंगे, यदि हम उसको देख लेते हैं कि वेजिटेटिव पार्ट पे है तो, तो जहाँ से उसका Mango malformation वाला पार्ट होता है उसके लगभग 10 इंच या लगभग 1 फीट के आसपास नीचे से आप उसको कट कर दें, काट के उसको सीधे ज़मीन में मिट्टी में गाड़ दें या उसको जला दें दें। और फ्लोरल वाले malformation को क्या करेंगे, उसको हम जनवरी, जनवरी या जनरली दिसंबर के लास्ट जनवरी के महीने में उसको हमको काट के निकाल देना है। काट के निकालने से क्या होगा कि आम की पैदावार भी थोड़ी बढ़ जाएगी, क्योंकि वह न्यूट्रिएंट फालतू का लेता, इसलिए उसको काट के निकाल देंगे तो हमारा आम की पैदावार बढ़ जाएगी। अत्यधिक प्रकोप हो जाता है malformation का तो नेफ्थलीन एसिटिक एसिटिक एसिड का छिड़काव करने से उससे थोड़ी बचाव हो सकती है। इसको कम्प्लीटली इरेडिकेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ केयर करने के बाद इसको कम किया जाता है या कभी कभार तो ख़त्म भी हो जाता है।
वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।